चलिए स्टूडेंट्स, अब इस सेट के पैसेज पर हम आ गए हैं और पैसेज हमारा है question number 91 to 100, that means last questions हैं। जो स्टूडेंट्स यूट्यूब पर पैसेज देख रहे हैं उनको मैं बता देता हूँ, आपके पास इन दोनों में से कोई भी वर्जन हो बुक का, 2022 या 23 एडिशन कोई भी हो, इनमें दोनों में ही 2018 वाले सेट्स की लिस्ट है। उसमें स्टेनो का जो सेकंड सेट है उस सेकंड सेट का ये पैसेज है, ठीक है। तो जिन बच्चों के पास इन दोनों में से कोई भी बुक है, चाहे वो पुरानी हो या लेटेस्ट वर्जन हो ये वाला, वो उन्हें ये पैसेज आराम से मिल जाएगा, ठीक है। अब मैं तुम्हें पैसेज दिखा देता हूँ। कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जिनके पास ये बुक नहीं है, तो उन्हें मैं कंप्लीट पैसेज दिखा देता हूँ। वो स्क्रीनशॉट ले लो या जैसे भी चाहो, एक बार हमेशा की तरह से मेरे अटैम्प्ट करने से पहले अपना पैसेज अटैम्प्ट करो, ठीक। और उसके बाद में मुझे बताना कि किसके कितने मार्क्स आए हैं, ठीक। हमेशा की तरह से स्टार्टिंग से एंडिंग तक हमें पता होना चाहिए कि हमारी स्टेज क्या थी और अब हमारा स्टेटस क्या है। जब हम दो चार महीने कंटिन्यू करेंगे तो तुम्हें खुद ही डिफरेंस महसूस होगा, ठीक है। चलो, तो ये रहा पैसेज आपके सामने कंप्लीट, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। और फिर ये रहे ऑप्शंस, यहाँ से यहाँ तक 98, 97 तक, और ये यहाँ तक हुए 100 कंप्लीट, ठीक है भाई। तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, फिर हम आगे मूव करते हैं और अब इसकी हिंदी समझना शुरू करते हैं, इसके आंसर्स समझना शुरू करते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट लाइन से देखते हैं, हर एक लाइन को, हर एक सेंटेंस को normally fill in the blank ही समझो, जिसका जितना अच्छा सेंस उसका उतना अच्छा आंसर, ठीक। चलो, अब पहला सेंटेंस कहता है द टू फिलोसफीज, दो किसी तरह की फिलोसफीज हैं, किसी ना किसी भाव की होंगी फिलोसफीज, है ना, दर्शन शास्त्र या दर्शन से रिलेटेड ही वर्ड होते हैं। ऑफ चाइनीज़ कल्चर, वो चाइनीज़ कल्चर की टू किसी तरह की फिलोसफीज हैं, दो किसी प्रकार की फिलोसफीज हैं। आर क्या क्या है ये, एक तो कन्फ्यूशनिज्म और एक ताओइज्म। ये दोनों की दोनों जो हैं वहाँ पर बहुत अच्छे मत, बहुत अच्छे विचार होते हैं जो माने जाते हैं, जो फॉलो किए जाते हैं लोगों के द्वारा, ठीक है। इन दोनों को तुम सर्च करना इंटरनेट पर, दोनों मिल जाएंगे। दोनों इंसान के आ, मेल मिलाप या खाने पीने से रिलेटेड या कैसे इंसान को जीना चाहिए, इस तरह की चीज़ें इन दोनों मतों में, इन दोनों विचारों में होती है, ठीक। तो किस तरह की फिलोसफीज़, किस तरह के दर्शन है ये, तो हमें देखना है कैसा चाहिए। ऐसे जिन्हें आप आराम से नोटिस कर सको, और या फिर ऐसे जो सेंट्रल हो, या फिर ऐसे जो पावरफुल हो, या फिर ऐसे जो प्रभावी हो। डोमिनेंट का मतलब होता है प्रभावी, ठीक है, जिनका वहाँ पर दबदबा हो, जो बहुत ज़्यादा यूज़ किए जाते हों। तो अगर देखा जाए तो अगर हम चाइनीज़ कल्चर के बारे में थोड़ा बहुत भी जानते हैं तो आप ये मानोगे इस बात को कि वहाँ पर कन्फ्यूशनिज्म और ताओइज्म ये दोनों के दोनों बहुत ज़्यादा माने जाते हैं। और जो चीज़ बहुत ज़्यादा मानी जाती है कहीं पर, जैसे इंडिया में हमारे अलग अलग रिलीजन्स हैं, इनको बहुत ज़्यादा माना जाता है, तो ये डोमिनेंट रिलीजन्स होते हैं। डोमिनेंट का मतलब क्या हो गया, प्रभावी। तो प्रभावी दो विचार हैं ये जो वहाँ पर बहुत ज़्यादा माने जाते हैं। इसकी वजह से हमारा जो आंसर होगा सेंट्रल नहीं होगा, पावरफुल नहीं होगा, नोटिसेबल नहीं होगा, क्या होगा, डोमिनेंट आंसर होगा। ये वहाँ पर प्रभावी विचार हैं, लोग इनको बहुत ज़्यादा फॉलो करते हैं।
ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। ईच इन्फ्लुएंस्ड, ईच का मतलब हर एक ने, हर एक का मतलब क्या, कन्फ्यूशनिज्म ने भी और ताओइज्म ने भी, इनमें से दोनों ने, दोनों ने यही काम किया है। हर एक ने क्या किया, बहुत प्रभावित किया, इन्फ्लुएंस किया, बहुत ज़्यादा प्रभावित किया किसको भाई, जब आपने प्रभावित किया तो कैसे किया, जब आप प्रभावी होंगे तभी तो, इसीलिए हमारा आंसर डोमिनेंट है पहले में। तो इन्होंने प्रभावित किया किसको, the of Chinese history, Chinese history की किसी चीज़ को इन्होंने प्रभावित किया। And the development of the culinary arts, और इन्होंने क्यूलिनरी आर्ट्स की, आ, के विकास को भी बहुत ज़्यादा प्रभावित किया। अब क्यूलिनरी आर्ट एक फ्रेज़ के रूप में आप याद कर सकते हो, इस पूरे के पूरे वर्ड का, पूरे के पूरे फ्रेज़ का मीनिंग क्या लिख सकते हैं हम, पाक कला संबंधित। अब पाक कला संबंधित क्या होती है, पाक कला संबंधित, इसका मीनिंग क्या होगा, पाक कला मतलब हो गई रसोई से रिलेटेड कलाएं। अब रसोई में खाना पकाना भी आ गया, रसोई से संबंधित कलाएं जितनी भी होती हैं उन्हें क्यूलिनरी आर्ट्स कहते हैं, और खाना सर्व करना भी आ गया, ठीक है, पकाना भी आए और सर्व भी कैसे आ लोगों को देख करके खाने को अच्छी फीलिंग आए कि हाँ आज खाने का मन कर जाए और और ज़्यादा और ज़्यादा लोगों की भूख बढ़ जाए, तो खाने को सर्व कैसे करना और खाने को पकाना कैसे है, ये सब मिला करके जो पूरी की पूरी एक एक्टिविटी बनती है उसको हम कहते हैं क्यूलिनरी आर्ट्स। ठीक है, तो इन्होंने क्या किया, इन दोनों विचारों ने, हर एक विचार ने, ईच का मतलब हर एक, इन दोनों विचारों ने ही या हर एक विचार ने ही प्रभावित किया चाइनीज़ हिस्ट्री को, चाइनीज़ हिस्ट्री को और पकाने की कला से संबंधी जो भी विकास था उसमें, उस सबको इन्होंने बहुत ज़्यादा प्रभावित किया। तो यहाँ पर चाइनीज़ हिस्ट्री की किस चीज़ को प्रभावित किया, चाइनीज़ हिस्ट्री के रास्ते को नहीं, चाइनीज़ हिस्ट्री के प्रोग्रेस को नहीं, हिस्ट्री खुद ब खुद बढ़ती है, तुम प्रोग्रेस नहीं करते हिस्ट्री में। चाइनीज़ हिस्ट्री के कोर्स को, कोर्स ऑफ हिस्ट्री हो सकता है, कोर्स ऑफ समथिंग होता है, हमेशा होता है, और चाइनीज़ हिस्ट्री के पैसेज को, ये भी नहीं होगा। तो आंसर हमारा बहुत ही बेसिक फ्लुएंसी पर है, क्या है, course of history. Course of history का मतलब क्या है, हिस्ट्री में जो भी कुछ हुआ है उस पूरे सिलेबस को, उस पूरी चीज़ को हम कोर्स बोल देते हैं एक जगह पर आकर के। ठीक है, तो यहाँ पर क्या आ गया, कोर्स ऑफ चाइनीज हिस्ट्री। इसने चाइनीज हिस्ट्री की हर चीज़ को, कोर्स का मतलब हर चीज़ आ गई वहाँ पर, हर चीज़ को बहुत ज़्यादा प्रभावित किया, और डेवलपमेंट ऑफ क्यूलिनरी आर्ट्स, और उसने क्यूलिनरी आर्ट्स की डेवलपमेंट को भी बहुत ज़्यादा प्रभावित किया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कन्फ्यूशनिज्म कंसर्न्ड इटसेल्फ, कन्फ्यूशनिज्म संबंधित है खुद में, खुद में ये किस चीज़ से संबंधित है, with the art of cooking, मतलब इसमें हम क्या सीखते हैं, <clears throat> इसमें पकाने की कला को सीखते हैं हम। And placed concerned itself with the art of cooking, ये खुद में संबंधित है पकाने की कला से। And placed on the, on the enjoyment of life, और इसने क्या किया, इसने एक जगह बनाई, प्लेस्ड का मतलब जगह बनाना हो जाएगा, ठीक है, या आ, कोई जगह रखी किसमें, लाइफ को इंजॉय करने की किसी चीज़ पर, किसी चीज़ पर इसने क्या किया, कुछ किया। अब क्या किया, ध्यान से सुनना।
फिर ऑप्शन लगाने के बाद हम फिर से हिंदी लगाएँगे, ठीक है। तुम्हें ऐसा हो सकता है कि तुम्हारे नंबर इसमें कुछ कट जाएँ, क्योंकि थोड़ा सा vocabulary डिफरेंट आती है ना, तो हमें पैसेज डिफिकल्ट फील होता है, है ना। ईजी फील हो इसके लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा पैसेज पढ़ने हैं बस, और कुछ नहीं करना है। तो हम क्या करेंगे, तो उसने लाइफ के इंजॉयमेंट को प्रभा-, प्रभावशाली इन, आ, देखो जो सिग्निफिकेंस है उसका मतलब तो होता है महत्ता, महत्ता यहाँ पर सेंटेंस में सही नहीं आएगा, और महत्ता और इम्पोर्टेंस दोनों, सिग्निफिकेंस और इम्पोर्टेंस दोनों एक ही वर्ड है, तो दोनों ही कट गए। अब तुम्हें एक बात अगर पढ़ी हो तुमने grammar के कोर्स में, मैंने तुम्हें बताया था जब तुम्हें प्रीपोजिशन का चैप्टर पढ़ा था कि एम्फेसिस के बाद हमेशा ऑन प्रीपोजिशन फिक्स है, ठीक है। Value of enjoyment of life, अब वैल्यू के बजाय हम एम्फेसिस चुनेंगे यहाँ पर। एम्फेसिस का मतलब होता है किसी चीज़ पर जोर देना या किसी चीज़ पर दबाव देना, रट लेना इस बात को। एम्फेसिस ऑन का मतलब होता है किसी चीज़ पर दबाव देना। आंसर तो यही है। अब इस आंसर को लगा करके मैं तुम्हें हिंदी बताता हूँ ताकि तुम्हें थोड़ी सी क्लियर क्लैरिटी आ जाए यहाँ पर, ठीक है। देखो ध्यान से, यहाँ पर हम क्या करेंगे, एम्फेसिस हमने वर्ड पकड़ा है यहाँ पर सारे ऑप्शंस में से, देखो ध्यान से। Confucianism concerned itself with the art of cooking and placed emphasis, ये खुद में आर्ट ऑफ कुकिंग से संबंधित है और इसने क्या किया है, प्लेस्ड एम्फेसिस ऑन, और इसने जोर दिया है बहुत ज़्यादा, और इसने बहुत ज़्यादा जोर दिया है on the enjoy enjoyment of life, life को एंजॉय करने पर, ठीक है। तो जोर देना किसी चीज़ पर, एम्फेसिस के बाद ऑन यहाँ पर फिक्स होती है, ये बात रट लेना, ठीक। प्रीपोजिशन की चीज़ तुमसे यहाँ पर ये पूछी गई है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट कहता है कि Taoism was responsible for the, Taoism किसके लिए जिम्मेदार था, फॉर दी ऑफ किसी चीज़ के लिए, हाइजीनिक, हाइजीनिक का मतलब वही साफ सफाई से रिलेटेड होता है, of hygienic of food and cooking, खाने और पकाने की किसी चीज़ से, कि हाइजीनिक किसी चीज़ से आ, के लिए ये जिम्मेदार था। अब 94 और 95 में सिमिलर से वर्ड हमें चाहिए, देखते हैं क्या क्या वर्ड इसमें आ सकते हैं। सबसे पहले 94 देखते हैं। ताओइज्म वॉज रिस्पॉन्सिबल, ताओइज्म की जिम्मेदारी थी या ताओइज्म जिम्मेदार था किसके लिए, द ऑफ द हाइजीनिक। अब यहाँ पर द के बाद में the growth of the hygienic, the development of the hygienic, the expansion of the hygienic या the progress of the hygienic. अब यहाँ पर डेवलपमेंट सबसे बढ़िया वर्ड है, क्यों है, क्योंकि विकास का सेंस आ रहा है। हमने साफ सफाई की आदतें सीखी हैं। पहले तो क्या था, आ, हम क्या करते थे कि भाई आ, किसी शिकार को मारा, उसे ऐसे ही हमारे जैसे भी हाथ गंदे या किसी भी तरह के हैं, डर्टी हैंड्स के साथ में ही हम उस चीज़ को खाना पीना शुरू कर देते। फिर क्या हुआ, धीरे धीरे हम साफ सफाई का ध्यान रखने लगे, तो इस चीज़ का विकास हुआ। तो विकास के सेंस में हमने क्या किया, डेवलपमेंट वर्ड यूज़ किया। अब देखो यहाँ पर हम क्या कह रहे हैं, Taoism was responsible for the development of hygienic, यहाँ पर हैबिट से संबंधित कुछ वर्ड आ रहा है, लेकिन देखते हैं हमारा आंसर क्या होगा। For the development of hygienic हाइजीनिक फीचर्स नहीं, फीचर्स का मतलब सुविधाएँ नहीं, हाइजीनिक एस्पेक्ट्स, हाइजीनिक पहलू, जैसे खाने पीने की कोई चीज़ है, हम उसके हाइजीनिक पहलू कि भाई ये कैसे साफ़ सुथरा हो सकता है, क्या क्या तरीके हम अपना सकते हैं। तो एस्पेक्ट का मतलब होता है पहलू, इसमें एस हटा करके हम इसे सिंगुलर बना सकते हैं। एस्पेक्ट का मतलब पहलू, अलग अलग उसके चेहरे क्या क्या हैं, किस किस तरीके से हम उसे कर सकते हैं। हाइजीनिक विशेषताएँ खाने की नहीं, हाइजीनिक क्वालिटी, क्वालिटी और कैरेक्टरिस्टिक दोनों एक ही वर्ड हैं, तो ये दोनों सिमिलर हैं, इसलिए इनको हम सीधा सीधा काट देंगे। सिमिलर वर्ड आपस में अगर हम लगाते हैं तो दूसरा वर्ड उनमें से लगाने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो वो आपको वैसे ही कंफ्यूज कर देगा। तो इसलिए हम क्या कहते हैं, फिर से रिपीट करता हूँ, देखो आंसर हमारा क्या आया, एस्पेक्ट लगा दिया हमने यहाँ पर, डेवलपमेंट और एस्पेक्ट को फिल करके मैं तुम्हें हिंदी बताता हूँ। हमेशा कह रहा हूँ मैं ये बात, जिसका जितना अच्छा हिंदी सेंस उसका उतना अच्छा आंसर। हिंदी सेंस कैसे इंप्रूव होगा, सभी बच्चे यही शिकायत करते हैं कि हम सेंस नहीं समझ पाते हैं अच्छे से, तो सेंस केवल और केवल रेगुलरिटी से इंप्रूव होगा। आपको डेली एक दो पैसेज करते रहना है, इस नियम को बनाए रखो, सब कुछ अपने आप होगा। ठीक, चिंता छोड़ो, क्योंकि चिंता करोगे तो अपने शरीर को खो बैठोगे, या तो मतलब शरीर में कोई ना कोई प्रॉब्लम्स आ जाएंगी, या फिर तुम्हें जो भी नहीं मिलेगी। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर हमें कहा गया है Taoism was responsible for the development of hygienic aspects of food and cooking. हम खाने को पकाने के और खाने के साफ सुथरी आदतें क्या हैं, साफ सुथरे पहलू क्या हैं, उन चीज़ों के डेवलपमेंट के लिए कौन जिम्मेदार है, ताओइज्म जिम्मेदार है। तो ताओइज्म, ताओइज्म में हमने सीखा कि पकाना कैसे है और उसे साफ सुथरा कैसे रखना है, ये बात हमने सीखी उसमें। टू द चाइनीज, चाइनीज लोगों के लिए food and friends are inseparable. Inseparable का मतलब क्या है कि इनको अलग नहीं किया जा सकता। दैट मीन्स ये खाने को और फ्रेंड्स को बिल्कुल एक ही तरीके से देखते हैं, ठीक है, हर लेवल पे इंजॉय देख करते हैं। A without food is considered incomplete. कोई एक ऐसी चीज़ है जिसको अगर खाने के बिना किया जाए, जैसे हम आपस में मिलते हैं तो ये कह दो कि अगर हमने ट्रीट नहीं की ना, हमने आपस में बैठ करके चाट नहीं खाई, हमने आपस में बैठ के पिज़्ज़ा नहीं खाया, तो उस, उस मीटिंग को या उस गैदरिंग को हम क्या करते हैं, हम उसे कंप्लीट मानते ही नहीं है। ये इनकी सोच है कि अगर हम मिल रहे हैं तो भाई खाना तो ज़रूर होगा, ये वाली फीलिंग इनके मन की है। ठीक है, तो इसको इनकम्प्लीट माना जाता है अगर आप मिलते हैं और बिना फूड के आप चले जाते हैं, बिना खाए पिए आप चले जाते हैं। ठीक, तो देखो अब यहाँ पर 96 में क्या आएगा, तो अ मीटिंग, अ कॉन्फ्रेंस, कॉन्फ्रेंस में तो बहुत सारे खैर हो गए, ये नहीं, ऑडियंस भी नहीं आएगा यहाँ पर। आंसर है ए मीटिंग या ए गैदरिंग, एक मीटिंग कह लो या एक गैदरिंग कह लो। अब ज़रूरी नहीं है कि हम मीटिंग ही करेंगे, कोई प्रोफेशनल मीटिंग में जाएंगे, हम आपस में ऐसे भी मिल रहे हैं ना तो उसे हम गेट टुगेदर कहते हैं या गैदरिंग कहते हैं। तो गैदरिंग यहाँ पर मीटिंग से ज़्यादा अच्छा वर्ड है। अगर हम आपस में मिले तो उसको हम गेट टुगेदर कहेंगे, ठीक है, मीटिंग नहीं कहेंगे, मीटिंग प्रोफेशनल लेवल पे आ जाती है। हम दो आपस में रिश्तेदार भी मिल रहे हैं तो उसे हम मीटिंग करना थोड़ा ही कहेंगे, उसे हम कहेंगे गेट टुगेदर, भाई हम उससे मिल गए आज, हम वहाँ पर बैठे, खाया पिया और खूब सारी बातें की, तो इसको हम गेट टुगेदर करना कहते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ। तो गेट टुगेदर वाली बातें जो है गैदरिंग से आएंगी। तो हिंदी सुनो ध्यान से।
तो एक गैदरिंग, एक गैदरिंग जो है जहाँ पर हम मिलते हैं विदाउट फूड, अगर हमने मिल करके खाना नहीं खाया, इज़ कंसिडर्ड इनकम्प्लीट, उसको अधूरा माना जाता है एंड उसे ठीक नहीं माना जाता। वो मतलब अधूरा या ठीक नहीं माना जाता, कुछ इसी तरह का हमें वर्ड चाहिए यहाँ पर 97 में। तो देखते हैं उसको कैसा माना जाता है 97 में। अनएक्सेप्टेबल माना जाता है, मतलब उसको एक्सेप्ट नहीं करता समाज, ऐसा नहीं है, कभी कभार तो रेयर हो जाता है ऐसा, तो ये तो नहीं लगाएंगे। अनसुटेबल अनुचित, ये भी नहीं बैठेगा। इरेगुलर, ये मतलब कभी कभार ही होगा ऐसा, ये भी नहीं है। इम्प्रॉपर का मतलब ठीक नहीं होगा, तो ठीक नहीं माना जाता, ये हमारा इसी से सेंस आ रहा है। हमारे पास वर्ड पहले ही था, सेंस पहले ही था कि हमें ठीक नहीं माना जाता, कुछ इस तरह का वर्ड लेना है। अब इम्प्रॉपर तुम जानते ही हो, जो प्रॉपर ना हो। प्रॉपर का मतलब मीटिंग प्रॉपर रही, हमने खाना पीना भी खाया, बातें भी की, सारा बिजनेस भी कर लिया, सब कुछ हो गया। इम्प्रॉपर का मतलब किसी चीज़ का अधूरापन रह गया, ठीक है, तो वो खाने के बिना अधूरापन मानते हैं इस चीज़ को, ठीक है। ऐसे तो हमारे यहाँ भी हर जगह पर यही है कि कोई आ जाए तो उसे खाना खिलाए बिना नहीं भेजते, है ना, तो यही वही चीज़ चल रही है सारी यहाँ पर। आगे है कन्फ्यूशियस, ये एक व्यक्ति का नाम है जिससे ये, अ, फिर विचारधारा बनी थी। कन्फ्यूशियस एस्टैब्लिश्ड क्यूलिनरी स्टैंडर्ड्स, इसने क्या किया, इसने स्थापना की, कन्फ्यूशियस ने स्थापना की या स्थापित किया क्यूलिनरी स्टैंडर्ड्स को। क्यूलिनरी का मतलब रसोई के स्टैंडर्ड्स को, एंड प्रॉपर टेबल, और प्रॉपर टेबल पर बैठ करके कैसे हमें बिहेव करना चाहिए उस तरह के स्टैंडर्ड्स को उसने स्थापित किया। पकाना कैसे है और टेबल पर बैठ करके खाना कैसे है, उन चीज़ों को हम कैसे देखेंगे, ये बात बताएंगे यहाँ पे। तो 98 में टेबल पर बैठ करके क्या शिष्टाचार आप अपनाओगे उसके बारे में बात यहाँ पर कही गई है। तो 98 में देखते हैं हमारे पास क्या वर्ड है। डेकोरम का मतलब तो होता है व्यवहार का, हम एक दूसरे से कैसे बिहेवियर कर रहे हैं उस चीज़ को हम, उस चीज़ का शिष्टाचार जो होता है वो डे-, डेकोरम कहता, कहता, कहलाता है। प्रोटोकॉल जो होता है कहीं किसी प्रोफेशनल, अ, एरिया में या फिर किसी हेडक्वार्टर्स में या फिर किसी ऑफिस में, वहाँ पर अप्लाई होते हैं। ये नियम और सिद्धांत होते हैं कि आपको इन नियम्स के अकॉर्डिंग चलना होगा। जैसे पीएमओ है, प्रधानमंत्री आवास है, राष्ट्रपति भवन है, इन सब में प्रोटोकॉल्स के अकॉर्डिंग इंसान को चलना पड़ता है। आप यहाँ से वहाँ नहीं जा सकते बिना पूछे, चाहे आप भले ही राजा क्यों ना हो देश के, ठीक है। कस्टम क्या होती है, रीतियाँ होती हैं। और एटिकेट्स जो होते हैं, एटिकेट, एक तो एटिकेट्स और एक होते हैं मैनर्स, ये दोनों वर्ड सिनोनिम है एक दूसरे के, ठीक है। तो टेबल मैनर्स तुमने वर्ड सुना होगा, अगर यहाँ पर मैनर्स वर्ड होता चारों में से कोई सा तो हम मैनर्स भी आंसर लगा सकते थे, लेकिन टेबल एटिकेट्स हम यहाँ पर लगा देंगे अगर हमारे पास मैनर्स वर्ड्स नहीं है, मैनर्स वर्ड नहीं है। तो हमने क्या देखा कि टेबल के एटिकेट्स या टेबल मैनर्स, टेबल मैनर्स तुमने फ्रेज सुना होगा, अगर तुम्हारे आसपास थोड़ी बहुत भी English बोली जाती है तो टेबल मैनर्स बहुत फ्लुएंट वर्ड है, ठीक है। तो टेबल एटिकेट्स या टेबल मैनर्स क्या, क्या कैसे प्रॉपरली यूज़ करना है और कैसे खाने को पकाना है। क्यूलिनरी का मतलब रसोई में क्या-क्या सावधानियां या क्या-क्या साफ सफाई हमें रखनी है, उन सबको इन्होंने स्टैब्लिश किया, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। द यूज़ ऑफ नाइव्स, चाकू का जो यूज़ है, चाकुओं का जो यूज़ है at a Chinese dinner, Chinese dinner में इज़ कंसिडर्ड पुअर टेस्ट, उसे पुअर टेस्ट का माना जाता है, दैट मीन्स उसे ठीक नहीं माना जाता। ये सिंपल सा सेंस यहाँ पर निकल के आ रहा है। And the of cutting foods into bite size, और किसी तरह की कटिंग है फूड की किसमें, बाइट साइज पीसेस में। बाइट का मतलब जो आप एक बाइट के तरीके से ही उसे काटते, काट के रखते हैं पहले से कि ये एक बाइट आपके मुंह में जाएगी, उतने साइज की चीज़ काट के रखना is unique to the Chinese. ये चाइनीज़, अ, चाइनीज़ कल्चर में यूनिक मानी जाती है, अनोखी है ये उस कल्चर की बात, ठीक है। बाइट साइज चीज़ें काट के रखते हैं। तो हम क्या करेंगे, देखो, अ, standards, habit, routine and tradition, इन चारों वर्ड्स में जो आपका रूटीन और ट्रेडिशन है ये तो आपका सीधा सीधा कट जाएगा, ठीक है। रूटीन और ट्रेडिशन जो है ये आपका सीधा सीधा कट जाएगा। अब बाकी बचते हैं मेरे पास दो ऑप्शंस, वो क्या क्या है, एक तो हैबिट और एक स्टैंडर्ड। अगर मैं हैबिट, अ, रूटीन वर्ड काट रहा हूँ तो इसका मतलब हैबिट भी कटेगा, क्योंकि किसी चीज़ को रूटीन में रखना और किसी चीज़ को आदत में रखना ये दोनों सिमिलर चीज़ें होती हैं। तो अगर बेसिकली मैं प्रॉपर वे में काटूँ तो मेरे बी और डी ऑप्शन कटते हैं। अब मेरे पास ए ऑप्शन तो बचा, अब मैं तुम्हें ए और सी ऑप्शन में से यहाँ पर आंसर देता हूँ, ठीक है। ट्रेडिशन हम वैसे तो काट रहे हैं, बट हम यहाँ पर क्या करेंगे, ट्रेडिशन को अभी रख के चलेंगे, क्योंकि दो रूटीन और हैबिट हमने सीधे सीधे काट दिए। तो अब मैं तुम्हें क्या करूँगा, ए और सी ऑप्शन देता हूँ, इनमें हम देखेंगे क्या हो सकता है। ऑप्शंस पे डिस्कशन करते हैं। वैसे तो ट्रेडिशन कटना चाहिए सीधा सीधा, वैसे नहीं आना चाहिए, बट हम एक बार डिस्कशन करते हैं फिर उससे आंसर का आंसर लगाएंगे क्या आ सकता है। तो the use of knives at a Chinese dinner is, uh, considered poor taste. Knives का यूज जो है पुअर माना जाता है, खराब माना जाता है। And the, and the standard of cutting foods या फिर ट्रेडिशन ऑफ कटिंग फूड्स। अब स्टैंडर्ड का मतलब तो यहाँ पर उतना ज़्यादा प्रॉपर नहीं आ रहा है, लेकिन अगर मैं देखो नॉर्मली ट्रेडिशन कट जाता है यहाँ पे, नॉर्मली यहाँ पर सेंस नहीं बैठता, बट यहाँ पर किसी पुरानी आदत की जो परंपरागत चलती आ रही है उस आदत की बात हो रही है, क्योंकि ये कन्फ्यूशियस ने, किसी बंदे ने कोई या कोई चीज़ स्थापित की थी पहले से, उस चीज़ को हम फॉलो करते आ रहे हैं पुराने से। तो पुराने में हैबिट और रूटीन तो खत्म हो गए, अब स्टैंडर्ड आ गया यहाँ पर बेसिक वर्ड, केवल इसी कारण की वजह से कि स्टैंडर्ड हमारा सही नहीं बैठ रहा है, इसलिए हम यहाँ पर ट्रेडिशन लगाएंगे, अदरवाइज पुरानी चीज़ मानने का कोई सेंस नहीं है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, and the tradition of cutting foods, और जो खाने को काटने की जो ट्रेडिशन है, जो परंपरा चलती आ रही है, पुरानी चीज़ चलती आ रही है, इनटू बाइट साइज पीसेस, ये इस चीज़ में यूनिक है, ये चाइनीज कल्चर में यूनिक है। तो according to me and according to the book as well, answer यहाँ पर सी होना चाहिए। देखो ट्रेडिशन का नॉर्मली परंपराओं से रिलेटेड वर्ड जैसे कस्टम हमने पीछे ऑप्शन में काट दिया था तो हम काटते आ रहे हैं कस्टम ट्रेडिशन वगैरह को, लेकिन यहाँ पर यही वर्ड सही बैठा, ठीक है, क्योंकि कस्टम हमने पिछले ऑप्शन में काट दिया था इसलिए हम यहाँ पर भी काटते हुए चल रहे थे, लेकिन थोड़ा सा अर्थ की वजह से हमने ये आंसर चुना। अब आगे बढ़ते हैं।
आगे क्वेश्चन क्या कह रहा है, बहुत बेसिक खाने पीने से रिलेटेड पैसेज है, अब फिनिशिंग पर है हम। अकॉर्डिंग टू कन्फ्यूशियस, इस पर्सन के अकॉर्डिंग गुड कुकिंग डिपेंड्स, एक अच्छी कुकिंग जो होती है वो निर्भर होती है किस चीज़ पर, ऑफ वेरियस इंग्रेडिएंट्स, बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स को, कई सारे इंग्रेडिएंट्स को कुछ करने पर। मतलब क्या है, जब आप कोई चीज़ पकाएंगे तो आप उसमें इंग्रेडिएंट्स जैसे कभी इलायची डाल दी, कभी आपने हींग डाल दिया, कभी कुछ और चीज़ डाल दी, ऐसे चीज़ों को आपस में मर्ज करना या आपस में ब्लेंड करना, इन सब चीज़ों के बेस पर ये चलती है। अच्छी कुकिंग में आपको हर चीज़ की एक तरह से मिश्रण करना आना चाहिए, ठीक है, मिलाना आना चाहिए अच्छे तरीके से, अच्छे लेवल में और एक सही अनुपात में मिलाना आना चाहिए चीज़ को, तभी आप, अ, अच्छी कुकिंग कर सकते हैं। अब स्टर का मतलब तो जैसे कि आपने दूध में चीनी डाला और उसे चम्मच से हिला दिया तो उसे हम स्टर करना कहते हैं। कोलैबोरेशन का मतलब होता है साठगांठ, साठगांठ भी यहाँ पर चीज़ नहीं सही बैठेगी। मर्ज का मतलब भी दो चीज़ों का आपस में मर्ज करना होता है, लेकिन ब्लेंडिंग जो एक ऐसा वर्ड है जो कि कुकिंग में तो बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, ठीक है, ब्लेंडर वर्ड आपने सुना होगा किचन की वोकेबलरी में, तो ब्लेंडिंग एक ऐसा वर्ड है जिसका मतलब होता है मिश्रण करना, और खासकर किचन में यही वर्ड यूज़ होता है। मर्ज करना दो चीज़ों का आपस में वर्ड यूज़ होता है, दो चीज़ों का आपस में मिला दिया, लेकिन ये किचन की वोकेबलरी में यूज़ नहीं होता, ये बात ध्यान रखना है। That's why you will have to choose option C, uh, in the given blank, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ हमारे टेन क्वेश्चंस ये कंप्लीट होते हैं। क्यों कौन सा आंसर हमारा आएगा और क्यों कौन सा आंसर हमारा कटेगा, इन चीज़ों को डिस्कस करने की हमने यहाँ पर कोशिश की है। हमेशा की तरह से एक ही बात कहूँगा, टारगेट आपने चुना है कोई ssc का हो, बैंकिंग का हो, upsc का हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पैसेज सभी को परेशान करते हैं, सेंस सभी को परेशान करता है, क्योंकि ये लैंग्वेज सभी के लिए एक अलग लैंग्वेज है, आपकी मदर टंग नहीं है। तो अगर परेशान कर रही है तो एक ही तरीका है जिससे आप इसमें फ्लुएंसी ला सकते हैं कि आपको इसे रेगुलर पढ़ना ही है। हिंदी टू English पढ़ो या English टू हिंदी पढ़ो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बट पैसेजेस करो, चाहे न्यूज़पेपर के थ्रू पढ़ो, चाहे एस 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 के थ्रू पढ़ो, या फिर जो पिछले पेपर्स में प्रीवियस ईयर्स के पैसेजेस आए हुए हैं उन्हें पढ़ो। इसी थिंकिंग के अकॉर्डिंग हम अपना ये रूटीन कंटिन्यू कर रहे हैं, ठीक है। तो इसे हम कंटिन्यू रखेंगे जब तक आपके एग्जाम नहीं हो जाते। पैसेजेस सेट्स इतने हैं कि कभी ख़त्म नहीं होंगे, हमेशा नए आते रहते हैं, तो चिंता मत करो, ये सीरीज़ रूटीन चलता रहेगा ये, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही, अब नेक्स्ट लेक्चर में आपसे मिलते हैं कल नेक्स्ट पैसेज के साथ।